Hello friends, welcome to my YouTube channel Premjeet study point. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में class 10th का NCERT book का Exercise 1.1 का क्वेश्चन सॉल्व करके बताने वाले हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ Exercise 1.1 में क्या है, करना क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, वन मिनट, फर्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है use Euclid's division algorithm to find the HCF of, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ एचसीएफ फाइंड करना है एल्गोरिथम का यूज करके, ठीक है। एल्गोरिथम क्या है मैं यहाँ मेंशन कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं। यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम का मतलब हुआ A equal to B Q plus R, ठीक है, A equal to B Q plus R. अब हम आपको ये बता देना चाहते हैं कि ए का मतलब क्या होता है। तो फ्रेंड्स ए का मतलब होता है डिविडेंड, ठीक है। ए का मतलब क्या होता है, डिविडेंड। और उसके बाद वी का मतलब होता है क्या है, बी का मतलब डिविजर होता है, वी का मतलब क्या होता है, डिविजर। और क्यू का मतलब होता है कोशेंट, और आर का मतलब क्या होता है, रिमाइंडर, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। और एक और चीज़ है जो बेसिक है, वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप थोड़ा गौर से देखें। तो फ्रेंड्स बचपन में जब आप डिवाइड करते थे तो उस समय आपको बताया गया होगा, चलिए एक बार हम रिवाइज करवा देते हैं। तो फ्रेंड्स ये बात बताना चाहते हैं, इधर वाले जो पार्ट है इसको क्या कहते हैं, तो इस पार्ट को कहते हैं divisor, D I V I S O R, ठीक है। इस पार्ट को क्या कहते हैं, डिवाइजर। और यहाँ वाले जो पार्ट है इसको कहते हैं डिविडेंड, ठीक है, D I V I D E N D, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, डिविडेंड। और ये जो पार्ट होता है इसको कहते हैं क्वोशेंट, ठीक है। तो Q U O T I E N T, ठीक है। तो इस पार्ट को क्वोशेंट कहते हैं। अब जो डिवाइड करने के बाद लास्ट में कुछ बचता है उस पार्ट को क्या कहते हैं, रिमाइंडर कहते हैं। क्या कहते हैं, remainder, R E M A I N D E R, ठीक है। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स ये तो था बेसिक था ये। चलिए अब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे तो हम, अ, ये वाला मेथड यूज करेंगे, इसलिए मैं इस चीज़ को बता दिया हूँ, ठीक है। तो चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। इससे पहले इसे इरेज कर देते हैं, तो सबसे पहले इसे इरेज कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो है, अ, क्या लिखा हुआ है, 135 और 225। इसी को एचसीएफ फाइंड करना है, क्या यूज कर, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम यूज करके, है ना। मतलब ये वाले जो लिखा हुआ है ए Equal to B Q plus R, इस चीज़ को यूज करके एचसीएफ फाइंड करना है। चलिए, तो सबसे पहले हम आपको ये बता देना चाहते हैं कि डिविडेंड, डिविडेंड क्या होगा, 225, ठीक है। उसके बाद डिविजर क्या हो जाएगा, तो 135, ठीक है। ये बात आप हमेशा याद रखना कि डिविडेंड जो होता है, ठीक है, डिविडेंड जो होता है वो ऑलवेज जो होता है डिविजर से क्या होता है, बड़ा होता है, और डिवाइजर जो होता है वो क्या होता है, डिविडेंड से हमेशा छोटा होता है, ठीक है, तभी तो आप डिवाइड कर पाएंगे। तो ये बात समझ में आ गया आपको। तो इसलिए जो बड़ा वाला होगा वो डिविडेंड होगा और डिवाइजर जो होगा छोटे वाला होगा, ठीक है। और अगर आप, अ, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम यूज करना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं ए ग्रेटर देन क्या होता है, वी, मतलब ए हमेशा बड़ा होगा किससे, बी से, ठीक है। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं ए बराबर क्या हो जाएगा 225 और बी बराबर 135, दोनों बात सेम है, इसलिए मैं यहाँ ब्रैकेट में बता दिया हूँ कि डिविडेंड यानी ए और डिवाइजर मतलब वी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम एचसीएफ फाइंड करते हैं। तो एचसीएफ निकालते हैं। तो उस एचसीएफ के लिए क्या करना पड़ेगा, छोटे वाले जो डिजिट है उसको हमको यहाँ लिखना पड़ेगा और बड़े वाले डिजिट को क्या लिखना पड़ेगा, 225 बीच में। अब क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड करेंगे तो सबसे पहले देखिए 1 टाइम्स में यहाँ क्या लगेगा, 135, क्योंकि सेकंड टाइम्स में ज़्यादा आ जाएगा, है ना। तो 5 में से 5 जाएगा 0 और 12 में से 3 जाएगा तो कितना होगा, 9, ठीक है, और यहाँ कैंसिल हो जाएगा। तो ये आपका फर्स्ट स्टेप हुआ। क्या एचसीएफ हो गया? नहीं, जब तक रिमाइंडर 0 नहीं आ जाए तब तक हमें डिवाइड करते रहना पड़ेगा, ठीक है। तो अब सेकेंड स्टेप देखेंगे, लेकिन हाँ उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ बताया गया था कि एचसीएफ फाइंड तो करना है, लेकिन यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, ठीक है, इसको यूज करते हुए। तो चलिए हम लिख देते हैं। ये क्या होता है, A equal to B Q plus R, यही होता है ना। तो ए कितना है, ये अभी मैंने जस्ट बताया है कि ए यहाँ पर है 225, तो लिख देते हैं 225 इक्वल टू बी कितना है 135, देख सकते हैं, तो यहाँ लिख दे रहे हैं 135, ठीक है। उसके बाद इनटू क्वोशंट, तो आप फ्रेंड्स देख सकते हैं फर्स्ट स्टेप में यहाँ पर क्वोशंट कितना आया है, 1 आया है, तो क्वोशंट 1 लिख देंगे प्लस रिमाइंडर। तो देखिए यहाँ रिमाइंडर, यहाँ मैं आपको बता चुका हूँ रिमाइंडर यहाँ पर कितना है 90, तो 90 लिख दिए। चलिए फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकेंड स्टेप देखते हैं। तो सेकेंड स्टेप क्या करते हैं फ्रेंड्स, 90 यहाँ आ जाएगा और जो इसका क्या था और डिवाइजर था वो अब नीचे आ जाएगा, तो 135। अब फिर से क्या करेंगे यहाँ पर और डिवीजन करेंगे, तो 1 टाइम्स में क्या लगेगा 90, क्योंकि सेकंड टाइम्स में ज़्यादा आ जाएगा, 180 आ जाएगा। तो अब यहाँ सॉल्व करते हैं तो ये 5 हो जाएगा और 13 में से 9 जाएगा तो कितना हो जाएगा 4। तो ये आपका सेकेंड स्टेप है। तो चलिए सेकेंड स्टेप को भी लिख लेते हैं। तो फ्रेंड्स सेकेंड स्टेप में आप देखिए कि यहाँ आप ए क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए कौन हो जाएगा, ये वाले जो पार्ट है वो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, है ना। तो चलिए हम लिख लेते हैं, ए बराबर हो जाएगा 135 और बी इक्वल टू क्या हो जाएगा 90। बी बराबर कितना है 90, अभी बताया ना, बी बराबर क्या होगा 90, तो ये बी हो जाएगा। फिर क्वोशंट क्या आया है, तो क्वोशंट फ्रेंड्स यहाँ भी क्वोशंट जो है 1 ही आया है, तो इसलिए 1 लिख दिए, प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर यहाँ देखिए 45 आया, तो हम यहाँ 45 लिख दिए, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या करना है, थर्ड स्टेप, क्योंकि अभी भी रिमाइंडर 0 नहीं आया है, तो थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, 45 और यहाँ वाले आ जाएगा, ठीक है, 90। अब देखिए 2 टाइम्स में 40 की, आ, 45 में 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 90 आ जाएगा, है ना। तो ये ख़त्म हो गया, मतलब रिमाइंडर क्या हो गया 0, तो ख़त्म हो गया यहीं तक। अब थर्ड स्टेप जो किए हैं उसको लिख देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ हो जाएगा आपका 90 और यहाँ क्या हो जाएगा 45, है ना। और आप देख सकते हैं क्वोशंट कितना था यहाँ पर, तो क्वोशंट यहाँ 2 था, तो 2 लिख दिए, प्लस रिमाइंडर कितना था, तो रिमाइंडर तो कुछ नहीं है यानी 0। तो यही तो हो गया सॉल्व क्वेश्चन। तो आपको पूछा गया था एच सी एफ क्या है, तो फ्रेंड्स एच सी एफ बराबर क्या हो जाएगा 45, ये वाला जो होगा आंसर होगा। तो आप लिख सकते हैं इसलिए एच सी एफ ऑफ कितना था 135 एंड 135 एंड 225 इक्वल टू कितना था, अभी बताया ना मैं 45, 45, यही एच सी एफ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, तो अब हम सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन तो हो गया, चलिए अब सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन भी उसी तरह से बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए आपको हम सेकेंड क्वेश्चन बताते हैं।
चलिए तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स सेकंड क्वेश्चन भी उसी तरह से बनाएंगे। तो यहाँ आपका डिविडेंड क्या होगा, जो बड़ा वाला होगा, है ना। ए क्या होगा, जो बड़ा होगा, क्योंकि मैंने बताया था कि डिविडेंड हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा। डिविडेंड किससे, डिवाइजर से, है ना। तो डिविडेंड क्या हो जाएगा, थ्री एट टू टू जीरो, ठीक है। उसके बाद डिवाइजर क्या हो जाएगा, तो डिवाइजर हो जाएगा वन नाइन सिक्स, ठीक है। ये बात मैं पहले बता दिया हूँ कि ए को कहते हैं डिविडेंड, ठीक है, और वी कहते हैं डिवाइजर को, और क्यू बोलते हैं क्वोशेंट को, और आर बोलते हैं रिमाइंडर को, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको बता देना चाहते हैं क्या करना है। सबसे पहले एच सी एफ फाइंड करना है, यानी डिवीजन करना होगा। तो वन नाइन्टी सिक्स में डिवीजन करना होगा, सॉरी वन नाइन्टी सिक्स, अ, इधर लिख देंगे और बीच में क्या लिखेंगे, थ्री एट टू टू जीरो, मतलब थ्री एट टू टू जीरो में वन नाइन्टी सिक्स से डिवाइड करना है, है ना। तो फ्रेंड्स, अ, सबसे पहले यहाँ वन टाइम्स में लगाना होगा, ठीक है। वन टाइम्स में यूज करेंगे क्योंकि सेकेंड टाइम्स में नहीं कर सकते हैं, तो वन टाइम्स में यूज करते हैं तो क्या होगा, वन नाइन्टी सिक्स ही लगेगा, है ना। तो अब यहाँ सॉल्व कीजिए, ट्वेल्व में से सिक्स जाएगा तो सिक्स हो जाएगा, ट्वेल्व में से सिक्स जाएगा तो कितना होगा, सिक्स। अब ये बचा कितना, तो सेवन, तो सेवन में से नाइन नहीं जाएगा तो सेवनटीन में से नाइन जाएगा तो कितना हो जाएगा, सिक्स, ठीक है। सेवनटीन में से नाइन जाएगा तो कितना होगा, सॉरी एट हो जाएगा। सेवनटीन में से नाइन जाएगा तो एट, वन मिनट फिर से मैं लिख दे रहा हूँ, सेवनटीन में से नाइन जाएगा तो कितना होगा, एट। अब इधर बचेगा टू, टू में से, अ, इधर कितना बचेगा, टू, टू में से वन जाएगा तो कितना होगा, वन, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ टू जो बचा हुआ है ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब एटीन सिक्सटी टू है, तो फ्रेंड्स अब वन नाइन्टी सिक्स में अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं नाइन से, ठीक है, वन नाइन्टी सिक्स में नाइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर आ जाएगा क्या, वन सेवन सिक्स फोर, ठीक है। ये मैं पहले से कर चुका हूँ तो आप करके देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ नाइन टाइम्स में क्या हो जाएगा, सेवन सिक्स फोर, मतलब वन सेवन सिक्स फोर। अब इसे सॉल्व करते हैं तो ट्वेल्व में से फोर जाएगा तो कितने हो जाएगा, ट्वेल्व में से फोर जाएगा तो एट, और बच जाएगा ये फाइव, फिफ्टीन में से सिक्स जाएगा तो कितने हो जाएगा, अब बचेगा फिफ्टीन में से, अ, सिक्स जाएगा तो कितना होगा नाइन, और ये सेवन बचेगा तो सेवन से सेवन कैंसिल और वन से वन कैंसिल, यानी नाइन्टी एट आया। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ जीरो बचा है तो ये जीरो यहाँ आ जाएगा। और फिर देखते हैं तो फ्रेंड्स अब बताना चाहता हूँ वन नाइन्टी सिक्स में अगर आप फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका क्या आ जाएगा, नाइन एट जीरो आ जाएगा। ठीक है, आप करके देख सकते हैं। तो चलिए फाइव टाइम्स में हम लगाते हैं तो कितना आ जाएगा नाइन एट जीरो, यानी अब यहाँ क्या होगा, ख़त्म हो गया। ठीक है, रिमाइंडर जीरो आ गया, तो सॉल्व हो गया क्वेश्चन। चलिए अब हम इसे लिख देते हैं, उससे पहले इसे इरेज कर देते हैं जो रफ मैंने किया था। तो चलिए बताना चाहता हूँ आपको कि एल्गोरिथम, अ, मेथड से ही फाइंड करना था एच सी एफ, तो वो क्या होता है, मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था A equal to B Q plus R, है ना। तो ए अब कितना है, देखिए यहाँ पर मैं बता रखा हूँ कि ए कितना है, तो three eight two two zero equal to V कितना है, तो यहाँ देखो डिविजर को हम क्या कहते हैं, मतलब डिवाइजर को क्या कहते हैं, वी कहते हैं। तो यहाँ वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा क्या, डिवाइजर, इनटू क्यू मतलब क्या होता है, क्वोशंट। तो क्वोशंट यहाँ कितना आया है वन नाइन्टी फाइव, तो लिख देते हैं one ninety five plus remainder, R मतलब रिमाइंडर, तो रिमाइंडर तो यहाँ कुछ नहीं है, यानी क्या जीरो, तो यहाँ हम लिख देते हैं जीरो। बस क्वेश्चन हो गया सॉल्व। तो आपसे पूछा जाएगा कि एच सी एफ क्या है, तो फ्रेंड्स एच सी एफ यहाँ वन नाइन्टी सिक्स ही होगा, तो लिख देते हैं एच सी एफ ऑफ कितना था one ninety six and three eight two two zero equal to क्या हो जाएगा वन नाइन्टी सिक्स, तो ये आपका एच सी एफ हो जाएगा। फिनिश हो गया। चलिए अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स थर्ड क्वेश्चन है, देख सकते हैं यहाँ थर्ड क्वेश्चन है eight six seven, eight six seven and two two five. Sorry friends, ये टू टू फाइव नहीं होगा, यहाँ रॉन्ग लिखा गया है, टू फिफ्टी फाइव होगा। ठीक है, टू फिफ्टी फाइव। ठीक है, तो चलिए आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो फिर उसी प्रकार से करेंगे जैसे कि मैंने पिछले क्वेश्चन किया है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं डिविडेंड, तो डिविडेंड क्या होगा, जो बड़ा वाला होगा। तो इसमें सबसे बड़ा कौन है, एट सिक्स सेवन और टू फिफ्टी फाइव में एट सिक्स सेवन। तो यहाँ डिविडेंड क्या हो जाएगा, एट सिक्स सेवन, और डिवाइजर क्या हो जाएगा, टू फिफ्टी फाइव। या आप कह सकते हैं A equal to eight six seven हो जाएगा और B equal to two two five हो जाएगा। बात सेम ही है। चलिए फ्रेंड्स, तो अब इसे हम क्या करते हैं, सबसे पहले डिवाइड करते हैं। तो एट सिक्स सेवन में कितना से डिवाइड करेंगे, छोटा वाला यानी टू फाइव फाइव से, है ना। तो डिवाइड करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पह-, यहाँ पर थ्री टाइम्स में आपको यूज करना होगा। टू फिफ्टी फाइव में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन सिक्स फाइव आ जाएगा, ठीक है। आप टू फिफ्टी फाइव में थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका कितना आ जाएगा, सेवन सिक्स फाइव। ये सब मैं पहले ही कर रखा है ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो और ज़्यादा समय नहीं लगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो सेवन में से फाइव जाएगा तो टू हो जाएगा, और सिक्स में से सिक्स जाएगा जीरो, और एट में से सेवन तो क्या हो जाएगा वन, यानी फ्रेंड्स वन जीरो टू हो जाएगा। तो ये आपका फर्स्ट स्टेप हो गया है ना। चलिए, तो जो फर्स्ट स्टेप जो यूज किया हूँ उसको लिख देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, A equal to B V into Q और प्लस आर, यही था ना, लिख दिया। चलिए तो आप सेकेंड स्टेप भी कर लेते हैं पहले, उसके बाद इधर मैं लिख दूंगा। तो अब यहाँ आ जाएगा वन जीरो टू, जो रिमाइंडर बचा है उसमें करेंगे किससे, जो आपका डिवाइजर था उससे, तो टू फिफ्टी फाइव। तो इसमें भी आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे वन जीरो टू में, तो आपका कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड फोर आएगा, ठीक है। वन हंड्रेड टू में टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू हंड्रेड फोर। अब यहाँ से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फाइव में से फोर जाएगा तो वन हो जाएगा, और यहाँ फाइव का फाइव होगा, लेकिन टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। थर्ड स्टेप, तो ये फ्रेंड फर्स्ट स्टेप था और ये क्या था, सेकेंड स्टेप। अब थर्ड स्टेप देखते हैं, क्योंकि रिमाइंडर अभी जीरो नहीं आया, और जब तक जीरो नहीं आ जाएगा हम करते चलेंगे। तो फिफ्टी वन में आप कितने से करना, वन जीरो टू में वन जीरो टू हो गया, फिफ्टी वन इससे आप करते हैं डिवाइड। तो यहाँ पर आप टू बार में मल्टीप्लाई करेंगे वो, फिफ्टी वन में, तो वन जीरो टू आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, यानी रिमाइंडर कितना बचा, जीरो, कुछ नहीं मतलब जीरो। अब हम स्टेप फर्स्ट को लिख देते हैं। तो स्टेप फर्स्ट में देख सकते हैं आप, स्टेप फर्स्ट में था, क्या था स्टेप फर्स्ट में, ए बराबर था, अ, अभी जस्ट मैंने लिखा था eight six seven, eight six seven equal to कितना था, वी, वी कितना था यहाँ आप देख सकते हैं टू फिफ्टी फाइव था ना, तो लिख देते हैं टू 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 नहीं फ्रेंड्स टू फाइव फाइव है ना, two five five into question कितना आया है, तो क्वेश्चन यहाँ देख सकते हैं थ्री आया है, ठीक है, क्वेश्चन कितना आया, थ्री आया, तो थ्री लिख देते हैं, प्लस रिमाइंडर कितना आया था वन जीरो टू, तो लिख देते हैं वन जीरो टू। तो फ्रेंड्स समझ में आ रहा है। चलिए अब सेकंड देखते हैं। तो सेकंड स्टेप में, अ, वन फिफ्टी फाइव जो होगा क्या हो जाएगा, A one fifty five, sorry two fifty five है ना, टू फिफ्टी फाइव हो जाएगा ए, उसके बाद वन जीरो टू हो जाएगा बी, और क्वेश्चन इसमें कितना आया था, टू आया था, तो यहाँ कितना लिखेंगे टू प्लस रिमाइंडर फिफ्टी वन, तो हो गया। चलिए एक लास्ट स्टेप बचा हुआ है, तो अब यहाँ पर, अ, ए बराबर कितना हो जाएगा वन जीरो टू है ना, वन जीरो टू इक्वल टू, फिर से, अ, आगे देख सकते हैं, तो बी बराबर कितना आ जाएगा वन जीरो, अ, टू हो गया ए बराबर, और बी बराबर कितना आ जाएगा टू फिफ्टी वन है ना, और इंटू क्वेश्चन कितना था यहाँ पर टू, तो टू लिख देते हैं, प्लस रिमाइंडर तो कुछ नहीं था तो जीरो हो जाएगा। उसके बाद आप लिख सक-, लिख सकते हैं, इसलिए एच सी एफ ऑफ कितना था eight six seven and two five five equal to कितना एच सी एफ आया फिफ्टी वन है ना, यहाँ देखिए फिफ्टी वन, तो ये फिफ्टी वन आपका आंसर हो गया। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आज के लिए फ्रेंड्स बस इतना ही, नेक्स्ट डे मिलेंगे जो कि उसमें क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करके आपको बताएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को आप समाप्त करते हैं। लास्ट में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करें, और अगर कहीं से भी कुछ प्रॉब्लम हो तो आप comment section में मुझे बता सकते हैं, अगर नहीं समझ में आई होगी तो, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को अब समाप्त करते हैं।